नमस्कार आज मैं सावो दाने का वड़ा बनाऊंगी तो बनानेच पहले आप इंग्रेडेंस देख लिजे यहां पे बॉयल किया हुआ चार आलू है आदा कटोरी से थोड़ा सा ज्यादा कच्चा मोंपली है 15-20 कड़ी पत्ता इसको छोटे टुकड़े में इसको काट ली हू एक चमच काली मिर्च पाउडर और एक कटोरी सावो दाना इसको भीगोना नहीं है यह सुखा ही सावो दाना है एक चमच जीरा तीन हरी मिर्च बारी कटा हुआ सेंधा नमक स्वादा नुसार और अमचूर पाउडर तो सबसे पहले कड़ाई को रखते हो गरम होने के लिए कड्हाई गरम हो गया है इसपो जों तक मेरें 5 मिन पैसे पाइन पाउडर बना लेना है इसपो पाइन पाउडर पिसके तयार हैं, अभी इसको इसी में डाल लेंगे, खली में, अब ये कच्चा मुंपली भी इसी में डाल के, इसको भी पीस लेंगे, दरदर मुंपली भी पीस लेंगे, अब इसको भी इसी में डाल देंगे, आलू को पहले मैश कर लेते हैं, आलू को मैश कर दी हूँ अब इसी में अमचूर पॉडर जीरा काली मिर्च हरी मिर्च कड़ी पता और स्वादनुसार नमाग अब ये सबी को एक साथ मिला लेंगे जरूरत पड़ेगा तो पानी डालेंगे नहीं तो आलू में पुरा मिक्स हो जाएगा अब ही मत दाना इसको मैं मिक्स कर ली हूँ इसमें पानी नहीं डाली हूँ आलू से ही हो गया है मिक्स इसमें से थोड़ा सा पॉरसन ले लेंगे इसको इस तरह से पहले दबा लेंगे इसका बॉल बनाना है देखे इसी तरह मैं सब बना ले ती हूँ, सबी को मैं बना ली हूँ अब इसको फ्राई करने चलते है तेल को गी को मैं पहले से हाइफ अयह प्लेम पर गरम कर दी हुँ और अब भी इसको हाई प्लेंपे रहने देना है इसमें कर्टे डाल देंगी अब इसको मेडियों में कर देंगी व्यास को यह देखिए एक तरह पीए सीख गया है तो इसको भी तलट लेंगे इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको प्राइ कर लेंगे यह देखिए ही हो गया है अब इसको निकाल देते हैं बन के तयार है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आयो तो हमारे वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब करें और अपना कमेंट हमें ज़रूर कि थन्यवाद